आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में दिया हुआ है if limit n tending to infinity one into two n minus one to the power k, इसी तरह two into two n minus two to the power k, three three की पावर के, इस तरह n into n to the power k, upon में दिया हुआ है n to the power k plus two and ये इसके इक्वल है, ठीक है। तो यहाँ पे ए बी एन सारे नेचुरल नंबर है और के बिलोंग्स टू ये जो के है पाँच से बड़ी है इसकी वैल्यू, तो a plus b by three की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है। तो बेसिकली सबसे पहले तो यहाँ पे एक सीरीज दी हुई है सम, ठीक है, उसमें अगर मैं इसको आई से डिनोट करता हूँ तो उसमें क्या दिया हुआ है, limit n tending to infinity, n infinity की तरफ अप्रोच कर रहा है, one into two n minus one to the power k plus two into two n minus two the power k, ठीक है, प्लस अगर एन को मैं इस तरह लिखता हूँ n into two n minus n to the power k, इस तरह लिख सकता हूँ उसको, और अपॉन में अपने पास क्या आ गया है, अपॉन में यहाँ से दिया हुआ है n to the power k into n square, simple, ठीक है। सो ये वाली जो सीरीज है इसको सम को अगर इसका nth टर्म लिखना चाहूँ तो इसका समेशन क्या हो जाएगा, ये लिख सकता हूँ मैं limit n tending to infinity. यहाँ पे देखिए सबसे वेरी कौन सा कर रहा है, ये वाला वन, यहाँ पे ये भी वन है सेम, टू, ये टू सेम है, ठीक है, एन एन, ठीक है। तो मैं समेशन लगा सकता हूँ आर इक्वल टू वन से लेके कहाँ तक जा रहा है, एन तक जा रहा है, इसको आर में कन्वर्ट कर देता हूँ, two n minus r to the power k upon n to the power k into n square, simple, ठीक है। सो और मैं इसको अगर सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो इसको लिख सकता हूँ limit n tending to infinity summation of r equal to one से लेके एन तक, ठीक है। इसको मैं क्या कर देता हूँ, one by n into r by n, ठीक है, आर बाई एन स्क्वायर को तो ऐसे लिख दिया, और यहाँ पे मैं जो अगर n to the power k है और two n minus r to the power भी के है, तो इसको मैं अंदर ले जा सकता हूँ two n minus r by n की पावर के, ऐसे लिख सकता हूँ उसको, सिंपल। और यहाँ से ये क्या हो जाएगा, I equal to limit n tending to infinity summation of r equal to one से लेके एन तक, ये मेरा हो जाएगा वन बाई एन, ये हो गया आर बाई एन, और अंदर क्या आ गया two minus r by n, ठीक है, अगर सेपरेट कर दिया तो की पावर के। अब यहाँ पे देखिए हम जानते हैं कि लिमिट को इंटीग्रेशन में किस तरह कन्वर्ट करते हैं, प्रॉपर्टी क्या होती है, we know दैट मान लो limit n tending to infinity है, कोई इस तरह की सीरीज़ दी हुई है summation of r equal to कहाँ से लेके ए से बी तक जा रहा है, ठीक है? और यहाँ पे मेरा दिया हुआ one by n into f of r by n function दिया हुआ है in terms of r by n ठीक है? तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको मैं लिख सकता हूँ put r by n equal to x. अगर मेरा आर बाई एन को अगर एक्स पुट करता हूँ तो मैं वन बाई एन मेरा क्या हो जाएगा, डी एक्स, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको, और मैं समेशन को समेशन ऑब्वियसली क्या होता है, डिस्क्रीट वैल्यूज का सम, और इंटीग्रेशन क्या होता है, कंटिन्यूस, तो इसको ऑब्वियसली ये इक्वल होता है। यहाँ पे लिमिट जाएगी सबसे पहले आर की जगह सबसे पहले क्या है, ए है, तो x equal to a by n, lower limit, limit n tending to जब इन्फिनिटी की तरफ जाएगा तो ये किसकी तरफ अप्रोच करेगा, जीरो की तरफ, ठीक है, ये लोअर लिमिट है। और एक्स अपर लिमिट क्या होगी, limit n tending to infinity, अब आर की जगह क्या आया मेरा बी, तो बी बाई एन, तो तब भी ये मेरा क्या आ रहा है, अगर यहाँ से तो बी तक जा रहा है तो ये बी बाई एन हो जाएगा। अब यहाँ पे हम बोल नहीं सकते बी क्या है ए क्या है, ठीक है। सो ये मेरा एक्स एल से लेके एक्स यू तक जाएगा। वन बाई एन को मैं एक्स पुट करता हूँ, सॉरी डी एक्स, और फंक्शन एफ ऑफ एक्स, तो ये हो जाता है मेरा आई। अब इसी तरह से ये प्रॉपर्टी का मैं इस्तेमाल करके यहाँ पे ये प्रॉपर्टी, ठीक है, इसका इस्तेमाल करके मैं क्या करने जा रहा हूँ, इसको कन्वर्ट अगर करने की कोशिश करूँ तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या आएगा, इसको इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर दो, वन बाई एन को आर बाई एन को तो एक्स पुट कर दो, तो x into two minus x की power k, one by n की जगह डी एक्स, ठीक है। अब मेरी जो लोअर लिमिट होगी वो क्या होगी, आर इक्वल टू वन है, सो ये लिम यू जो आ जाएगी U L lower limit, limit n tending to infinity one by n, that will be equal to zero, और यू अपर क्या आएगी, ये जाएगी n tending to infinity, r की जगह मैं क्या रख देता हूँ वन एन, तो n by n equal to one, तो जीरो से लेके वन, तो यहाँ से मेरा फाइनली इसका इस्तेमाल करने के बाद मेरे जो आई की जो वैल्यू आई है जीरो से लेके वन तक, x into two minus x की पावर के डी एक्स, सिंपल। तो इसको इंटीग्रेट कैसे कर देता हूँ मैं, यहाँ पे let two minus x equal to t, ठीक है, सो डी एक्स क्या हो गया माइनस डी टी। ये लिमिट चलिए, जब एक्स इक्वल टू जीरो था तो ये two, x equal to one पे वन, सो ये आ जाएगा एक्स की जगह two minus t into t की पावर के माइनस के डी टी, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, लिमिट को एक्सचेंज कर देता हूँ, वन से लेकर टू तक ये क्या चला जाएगा, टी की पावर के प्लस वन, ठीक है, माइनस टू इंटू टी की पावर के, into d t ठीक है? अब सिंपली इंटीग्रेट कर देते हैं तो ये क्या आ जाएगा? T to the power k plus two upon k plus two limit चली जाएगी वन से लेके टू तक माइनस टू इंटू टी की पावर ये k plus one upon k plus one limit कहाँ से कहाँ तक चली जाएगी? वन से लेके टू तक। तो ये सिंपली मेरे पास यहाँ से क्या आ जाएगा? टू की power k plus two minus one upon k plus two minus two into two की power k plus one minus two upon k plus one. तो फाइनली ये मेरे पास क्या आ गया? टू की power k plus two minus one upon तो यहाँ पे क्या आएगा? ये माइनस बाहर लेके रख लिया, ठीक है? सो ये माइनस बाहर तो चल ही रहा था तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा। सो सिंपली ये मेरा कितना आ गया? Upon k plus two plus में ये इसको लिख सकता हूँ टू की power k plus two minus two upon k plus one. अगर उससे मैं कंपेयर करता हूँ तो यहाँ पे ये देखिए टू की power k plus a so यहाँ पर टू की power k plus a minus two upon a k plus one था और माइनस माइनस को अंदर ले जाऊँगा तो ये प्लस का क्या हो जाएगा? वन माइनस टू की power k plus b that will be k plus b upon k plus two. अगर मैं इनको दोनों को कंपेयर करूँगा तो यहाँ पे मेरे पास b की वैल्यू कितनी आ जाएगी? B की वैल्यू यहाँ से ये दो, ठीक है, एंड a की value a equal to two. तो हेंस यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइनली मेरा two plus two by three, four by three. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।